का था चुर्म है कलोजों मेरे नए वीडियो देखते रहने के लिए वीडियो के नीचे डीए गए यह साइन सब्सक्राइब को अवेश्य कलिक करें गयां इसके बाद यह की साइन को क्लिक करें यहां इसको बॉक्स को क्लिक करने के बाद सेप करें ताकि आप नोटिफिकेशन विलतार है आपको मेरे नए वीडियो देखने के लिए थैंक यू करें आपको मेरा करें आपको स्थासी उेखने के लिए समस्ति करें धूक्स वे इस दिए आयो करें यह ने लिए यह बूड्यों कि ट ses बस्तितर में इसको करें ते डीलत के लिए्डियों कि अचेशन पर्युम। फर न props C. करें आपको घ्स बाद लिएकसे दो actually this is suggestion strong suggestion first use of this is to make a strong make a strong suggestion to make a strong solution right so must means you need to do this so should be a choice or ought to ka matlab bhi chaiye to the difference kya that we are going to learn the must be strong suggestion when you are suggested to do something it means you have to do it because otherwise you are going to to lose something unless you have a kind of sony for you have to suggest you must love English so you must learn English to get a better job okay you must learn English to get a better job better job तो must मैंने क्यों यूश किया शुड क्यों नहीं किया यहां पर यूश क्योंकि मस्ट करने से यह इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आपको सीखनी चाहिए एक अच्छा जॉब पाने के लिए तो आपकी जरूरत है यह सिंपल बोलूं कि यू शुट सिट इयर तो यह सिंपल है आपको यहां बैटना चाहिए उससे कोई लॉस नहीं हो रहा आपकर पर कहीं पे आपकी जरू शुट तो अमस्त न स्बब्स शांब तो यह टो उस शुटॉ He must take proper rest to recover now see this one he must take proper rest to recover quickly तो ये भी आपकी जरूरत है अब शुड मीश चाहिए that is simple should like you should go there you should come to my party you should simple you should learn English ये भी बोल सक्क्राइब आपको सीखनी चाहिए मगर रीजन तो मैं नहीं बता रहा है क्यों अगर कोई strong उतर तो फिर आपको सीखनी चाहिए चाहिए that's all तो ये simple should होता है अब आजा ये next use of should so should का second use होता है जैसे मैंने आपको बता है रहा है जैसे मैंने आपको बता है रहा है जैसे आपने कहा वाट शेल आई डू नाओ मैं अब क्या करूँ what shall I do now मैं अब क्या करूँ what shall I do now मैं अब क्या करूँ तो अब यहां पर should भी लगा सकते हो आप तो what should I do now to do now अब मैं क्या करूँ क्या मैं बहार आपका इंतजार करूँ तो shall I wait for you outside या should I wait for you outside outside okay okay should I go or should I wait for you outside आउट साइड, शुड़ाई वेट फार यू आउट साइड, क्या मैं बहार आप कंतिजार करूं, ठीक, शुड़ाई, नाओ, नेक्स्ट इस और टू, और टू इस और टू, और टू इस और सो चाहिए, बट ये कैसा चाहिए, जहां पर आपकी moral duty दिखती हो कही, आपको ऐसा करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी duty है, like you ought to follow traffic rules, you ought to follow the traffic rules, तो ये ought to use क्यों कर रहे हैं यहां के, should और must क्यों नहीं कर रहे हैं, sir, moral duty, क्योंकि ये आपको ऐसा करना ही चाहिए, क्योंकि ये आपकी duty है, you ought to follow the traffic rules, yes sir, next like we ought to, like we ought to help the poor, तो ये भी हमाई duty है, क्योंकि हम गरीगों की मदद करनी चाहिए, we ought to help the poor, now we ought to educate the girls, we ought to educate the girls, so that is the use of should, must and ought to, okay, you may make sentences to practice it, the एमेत्र ए